Hello friends, मैं स्वागत करता हूं फिर से अपने नए यूट्यूब चैनल RanBhoomi में। दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को algebra के कुछ ऐसे Important Questions के बारे में डिस्कस किया था और कुछ काफ़ी क्रेजी ट्रिक्स बताए थे जिसको यूज़ करके आप काफ़ी चंद सेकंड्स में ऐसे कुछ कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हैं। और उसी को आज हम आगे बढ़ाते हुए चलते हैं और मैं वीडियो बनाकर लाया हूँ पार्ट टू। तो जैसा कि दोस्तों आप क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, यदि two x minus two by x equal to one हो तो x cube minus one by x cube की वैल्यू ज्ञात करें। तो दोस्तों, अभी पिछले क्लास में जब हमने आपको समझाया था तो, तो उसमें आप देख पा रहे थे कि यहाँ पर जो जिसकी वैल्यू हमें दी गई है वहाँ सिर्फ x हुआ करता था और x के साथ कोई भी कोएफिशिएंट या आर्बिट्री या कोई भी डिजिट लाइक वन टू थ्री इस टाइप के कुछ भी नहीं रहते थे। मगर ये इस क्वेश्चन में थोड़ा एक यूनिक चीज़ है, इसको आप मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि हम जान रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं two x minus two by x equal to one दिया गया है। तो आपने करना ये है, आपको हमेशा x minus one upon x या x plus one upon x जो भी साइन आपको क्वेश्चन में दिया होगा उस फॉर्म में आपको पहले कन्वर्ट करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर टू है और यहाँ भी टू है, तो सबसे पहले आपको इस टू को रिमूव करना होगा। तो इसे रिमूव करने के लिए हमें क्या करना है, दोनों साइड्स में डिवाइड करना है दो से। तो दोनों तरफ डिवाइड करते हैं तो यहाँ हो जाएगी x minus one upon x equal to one by two. अब दोस्तों देखिए, क्वेश्चन अब आपका तैयार हो गया है। लास्ट क्लास में जो मैंने आपको बताया था वीडियो में कि x minus one upon x equal to हो गए one by two, then what will be the value of x cube minus one upon x cube. तो दोस्तों अब से क्वेश्चन आपका पुराने क्वेश्चन के जैसा हो गया। तो अब आप यहाँ ट्रिक, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब यहाँ माइनस है और यहाँ भी माइनस है, यानी साइन सेम है, तो आपको करना क्या है, प्लस करना है। और वैल्यू किसकी निकालनी है हमें, क्यूब की। तो क्यूब के लिए हमने आपको एक सिंपल ट्रिक बताया था, a cube plus minus three into a. तो अब आप देख पा रहे हैं यहाँ माइनस है और हमें जिसकी वैल्यू निकालनी है वो भी माइनस में है, तो इसे हम किसमें, कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यानी सेम साइन है तो सेम साइन में दोस्तों हम हमेशा कौन सा साइन यूज़ करते हैं, प्लस। तो दोस्तों यहाँ अब आप देखिए, ए की वैल्यू हो गई one upon two minus three into a की वैल्यू हो गई वन अपॉन टू। तो देखिए दोस्तों यहाँ प्लस होगा तो one upon two plus three into one upon two. अब इसे अगर हम सॉल्व करते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, one by two plus three by two. यानी अगर अब हम इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर वैल्यू आपकी हो जाएगी ए की वैल्यू हो गई वन बाई टू और यहाँ क्यूब है तो हम यहाँ क्यूब कर देंगे तो यहाँ हो जाएगा one by eight plus three by two. अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ वैल्यू आपकी हो जाएगी थर्टीन बाई एट, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो देखा आपने दोस्तों, अगर इस क्वेश्चन में अगर आपको x के साथ कोई भी कोएफिशिएंट लाइक वन टू थ्री कुछ भी अगर आपको दिया रहेगा तो सबसे पहले आपने उसे रिमूव करना है। तो यहाँ पर देखिए हमने काफ़ी आसानी से इसको सॉल्व कर लिया और ट्रिक आपका वही रहेगा जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। आइए दोस्तों हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसा कि आप सब स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यदि दो एक्स प्लस दो बटे एक्स बराबर तीन हो तो एक्स क्यूब प्लस एक बटे एक्स क्यूब प्लस टू का मान ज्ञात करें। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ जो आपको क्वेश्चन दिया हुआ है उसे पहले आप देखिए two x plus two by x equal to three और आपको वैल्यू पूछी गई है एक्स क्यूब की। तो सबसे पहले देखिए इस टू को आपको रिमूव करना है। तो दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, अगर इस टू को हम रिमूव करते हैं तो ये इधर हम लेफ़्ट साइड में भी अगर टू से डिवाइड करेंगे तो राइट हैंड साइड में भी करेंगे, तो यहाँ से तो टू आपका कट जाएगा, मगर यहाँ पर थ्री बाई टू हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन आपका तैयार हो चुका है, x plus one upon x equal to three by two हो तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है यानी क्यूब की। तो क्यूब के लिए हमारे पास पास जो ट्रिक है यानी a cube plus minus three a, a cube plus minus three a. अब आप यहाँ पर दोस्तों यूज़ क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ आपको प्लस है और आपको प्लस की वैल्यू निकालनी है, यानी साइन साइन सेम है तो आपको यहाँ पर माइनस का साइन यूज़ करना है। तो ए की वैल्यू यहाँ हो गई है three by two whole cube minus three into a की वैल्यू क्या है थ्री बाई टू। अब अगर आप इसे सॉल्व करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपकी वैल्यू आ जाएगी twenty seven by eight minus nine by two. अब अगर आप ध्यान दें दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन में देखिए आपको यहाँ पर दिया हुआ है प्लस टू, मतलब x cube plus one upon x cube की वैल्यू तो निकालनी ही है, उसके साथ एक डिजिट आपको ऐड कर दिया गया प्लस टू। तो आप यहाँ इसी क्वेश्चन में इसे ऐड कर सकते हैं कि आपको प्लस टू की वैल्यू निकालनी है। अब अगर आप इसे सॉल्व करने जाते हैं दोस्तों तो आपकी वैल्यू हो जाएगी twenty seven minus thirty six, L C M आपका एट आ जाएगा और यहाँ हो जाएगा प्लस सिक्स, सॉरी सिक्सटीन। तो अब अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी सेवन अपॉन एट। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सेवन बाई एट। तो देखिए दोस्तों यहाँ हमने फिर से इसी एक बेसिक ट्रिक को यूज़ करके जटिल से जटिल सवाल को भी, क्वेश्चन को भी हम काफ़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं।
तो आइए दोस्तों, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यदि 5x plus one by x equal to ten हो तो x square plus one by twenty five x square का मान ज्ञात करें। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था पिछले क्वेश्चन में कि सबसे पहले आपको यहाँ देखिए, आप देख पा रहे हैं आपको दिया हुआ है five x plus one by x equal to ten. तो आप जो आपसे जो क्वेश्चन में जिसका मान पूछा गया आप उसे उससे कंपेयर कीजिए। देखिए यहाँ पर केवल x है और नीचे यहाँ पर ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर है, यानी यहाँ पर फाइव एक्स हमें लाना है। तो दोस्तों देखिए, बोथ साइड हम डिवाइड करेंगे, क्या इस फाइव को रिमूव करना है तो यानी आपको फाइव से डिवाइड करना है। तो देखिए हमने दोनों साइड में फाइव से डिवाइड कर दिया, तो अब ये वैल्यू आ जाएगी x plus one by five x equal to two. अब देखिए दोस्तों, आपके लिए फिर से क्वेश्चन तैयार हो चुका है। इसे पिछले क्वेश्चन से अगर आप कंपेयर करें x plus one by x से, तो आप देखिए स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है। तो स्क्वायर की वैल्यू आपको जब निकालनी है तो ट्रिक हमारे पास है क्या, ए स्क्वायर प्लस टू। और अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हेलो, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ हमारे पास ट्रिक है a square plus minus two. तो जैसा कि हमने आपको बताया था, अगर दोनों क्वेश्चन में दिए गए पैरामीटर की अगर साइन सेम होगी तो हमें कौन सा साइन यूज़ करना है, नेगेटिव। तो यहाँ हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर माइनस टू। तो अब दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि अभी ये इस क्वेश्चन में एक नया चीज़ आ गया है जिस पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है, वो है देखिए x plus one upon five x. ये अगर सिर्फ x रहता तो हम इसी पुराने फॉर्मूले को यूज़ करके बना सकते थे, मगर देखिए यहाँ वन अपॉन एक्स के साथ एक डिजिट आपका सामने आ रहा है, देखिए देख पा रहे हैं आप, वो है पाँच। तो आपने करना क्या है, बस आपको सिर्फ x plus one by x के रूप में लाना है और इस x के साथ जो भी डिजिट आपका रहेगा उसे बस यहाँ प्लस माइनस टू के बाद में नीचे में उसे सिर्फ पुट कर देना है। बस दोस्तों, बस आपको सिर्फ इतना ही करना है और आप जटिल से जटिल सवाल को भी काफ़ी कम समय में बना सकते हैं। जैसा आप यहाँ देखिए, ए की वैल्यू आपको पता चल गई है कितनी है, टू, तो टू का square minus two by five. अब अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो होगा four minus two by five, और इसे जब आप सॉल्व करते हैं तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाए, पाँच चौके बीस और दो, यानी अट्ठारह बटे पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा तीन पूर्णांक तीन बटे पाँच। तो देखिए दोस्तों यहाँ आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो दोस्तों देखा आपने इसे, फिर से इसी टाइप के और एक क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। और अगर इसे समझना है अच्छे से दोस्तों, अगर आपको कुछ दिक्कत आएगी तो कृपया वीडियो को पूरे शुरू से लेकर अंत तक देखें, और जहां आपको समझने में दिक्कत होती है तो वीडियो को पॉज करके या बैक करके आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यदि two x plus one by four x equal to one हो तो x square plus one by sixty four x square का मान कितना होगा। तो फिर से दोस्तों जो क्वेश्चन में आपको दिया है पहले उसे आसानी से नोट कर लें। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर x है और यहाँ सिक्सटी फोर एक्स स्क्वायर है, यानी ये किसका स्क्वायर हुआ होगा यहाँ पर एट एक्स का, तभी तो सिक्सटी फोर एक्स स्क्वायर हुए हैं। तो देखिए यानी यहाँ पर x के साथ कोई पैरामीटर नहीं है, यानी आपको इस x के साथ जो टू है इसे रिमूव करना है। इसे दोस्तों रिमूव करने के लिए आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले इसे रिमूव करने के लिए बोथ साइड आपको क्या करना है, दो से डिवाइड करना होगा। जो भी डिजिट यहाँ पर रहेगा आपको उसी से डिवाइड कर देना है। अब इसे अगर हम सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा x plus one by four two ज़ार eight x equal to one by two. तो देखिए दोस्तों ये अब आपका क्वेश्चन रेडी हो गया है। अब आप इससे कंपेयर करिए जिसकी आपको वैल्यू निकालनी है। तो देखिए ये जस्ट इसका स्क्वायर है, यानी आपको कौन सी ट्रिक यहाँ यूज़ करनी है, a square plus minus two. तो दोस्तों अब आप यहाँ देखिए ए की वैल्यू कितनी दी हुई है यहाँ पर वन बाई टू, तो आप यहाँ लिख देंगे वन बाई टू और यहाँ होल स्क्वायर करना, आप इसे होल स्क्वायर कर सकते हैं। अच्छा अब आप चलते हैं, हमें साइन को देखना है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ भी प्लस यहाँ भी प्लस, मीन सेम साइन है। सेम साइन में हम हमेशा नेगेटिव साइन यूज़ करते हैं, तो माइनस टू कर दिया। अब दोस्तों देखिए ये तो बात हुई थी, फॉर्मूला था x plus one upon x के लिए, मगर यहाँ देखिए इस x के साथ कौन सा डिजिट है, एट, यानी आपको इस एट के कारण आपको यहाँ दो के नीचे भी एट को बस पुट कर देना है दोस्तों, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था। यहाँ पर फाइव था तो हमने टू अपॉन फाइव लिख दिया था, उसी प्रकार यहाँ एट है तो आपको लिख देना है टू अपॉन एट। अब आप इसे सॉल्व करिए, one by four minus one by four, तो देखिए दोनों कट गए, वैल्यू आ गई ज़ीरो। That means answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों ऐसा ही एक और क्वेश्चन हम सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ भी आप देख पा रहे हैं two x minus one by two x equal to five हो तो x square plus one by sixteen x square minus two की वैल्यू निकालनी है आपको। तो पहले दोस्तों जो दिया है आपको क्वेश्चन में आप उसे लिखिए two x minus one by two x equal to five. तो अब यहाँ देखिए वैल्यू निकालनी है तो यहाँ ऊपर देखिए आपको यहाँ पर x के जगह पर कुछ भी नहीं है, that means इस टू को आपने रिमूव करना है। तो इस टू को आप रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, आपको बोथ साइड टू से डिवाइड करना है। तो देखिए हमने डिवाइड कर दिया तो हमारी वैल्यू आ जाएगी x minus one upon four x equal to five by two. तो देखिए दोस्तों अब ये क्वेश्चन आपका तैयार हो गया है। अगर यहाँ आप देखिए यहाँ फोर है तो स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर की वैल्यू मिल जाएगी। That means हमें कौन सा ट्रिक यूज़ करना है, A square plus minus two. अब साइन पर डिपेंड करते हैं कि कौन सी साइन हमें यूज़ करनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, that means opposite sign है। तो हमने बताया था पिछले वीडियो में भी कि अपोजिट साइन रहने पर हमें हमेशा प्लस यूज़ करना, तो प्लस टू लिख दिया। अब दोस्तों देखिए ये तो बात हुई थी x minus one upon x या one x plus one upon x के लिए, मगर यहाँ देखिए x के साथ एक डिजिट आपको देखने को मिल रहा होगा, तो ये कितना है फोर, यानी आपको इस टू के साथ इस फोर को लिख देना है। तो ये तो बात हुई दोस्तों सिर्फ x square plus one by sixteen x square की वैल्यू के लिए, मगर आप थोड़ा सा ध्यान दें यहाँ क्वेश्चन में माइनस टू भी इसके साथ है, यानी आपको माइनस टू वाले की भी वैल्यू निकालनी है। तो क्या आप यहाँ पर फिर से माइनस टू लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए ये आपका आंसर पूरा सेट हो गया। अब आपको सिर्फ वैल्यू पुट करनी है और आपका आंसर निकल जाएगा। ए की वैल्यू देखिए कितनी है, फाइव, फाइव बाई टू, तो यहाँ आप फाइव बाई टू बिठा देंगे, प्लस ये टू बाई फोर, फोर ही रहने दीजिए। अच्छा ये हो गई twenty five by four plus two by four minus two. अब अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो देखिए ये हो गए पच्चीस और दो सत्ताईस बटे चार माइनस दो, चार दूनी आठ, सत्ताईस में से आठ गए हो जाएंगे उन्नीस और वैल्यू हो जाएगी नाइनटीन बाई फोर। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ सही जवाब होगा। तो देखा आपने दोस्तों, ये मैं आपको बता रहा हूँ इसलिए आपको देखने में थोड़ा समझाने में समझने में समय लगेगा, मगर एक बार अगर आप इस ट्रिक को अच्छे से समझ जाएं तो फिर ऐसे क्वेश्चंस को आप चंद सेकंड, हार्डली आप पाँच से दस सेकंड आपको लगेंगे, बस कैलकुलेटिव पावर आपकी अच्छी होनी चाहिए और चुटकी में आप ये क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। देख पा रहे हैं आप, यदि a plus one upon a equal to minus three हो तो a to the power six plus one upon a to the power six की वैल्यू निकालनी है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम्स में भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और मैं आशा करता हूं कि इस बार की जो ग्रुप डी की एग्ज़ाम होने वाली है उसमें आपको हर सेट में इस टाइप के कुछ ना कुछ क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। इसलिए दोस्तों एकदम डटे रहना है, इसे छोड़ना नहीं है। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन पर। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ ए की पावर कितनी है वन और यहाँ कितनी है एक ए टू the power six. तो दोस्तों एक से लेकर पावर छः पर जाने के लिए आप क्या करेंगे, तो देखिए ए टू the power six को हम ऐसे लिख सकते हैं a square whole to the power three. तो क्या ये a to the power six के इक्विवेलेंट है? जी हाँ बिल्कुल है। तो आपने भी बस यही ट्रिक यूज़ करना है। वैल्यू यहाँ देखिए ए की पावर वन है तो पहले आपको स्क्वायर वाली ट्रिक यूज़ करनी है, फिर जो वैल्यू आएगी आप उस पर क्यूब की ट्रिक को यूज़ कर देंगे। देखिए दोस्तों मैं जैसा कि आप लोगों को दिखाता हूँ।
तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि यहाँ आपको वैल्यू दिया हुआ है a plus one upon a equal to minus three. तो सबसे पहले आपको करना क्या है, स्क्वायर में जाना है। तो यहाँ आप डायरेक्ट लिख सकते हैं a square plus one by a square की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्रिक आपको पता है ए स्क्वायर, और देखिए प्लस से प्लस में जा रहे हैं, मीन सेम साइन है तो आपने यूज़ करना है power minus, minus sign use करना है और टू। अब देखिए ए की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री, यहाँ बिठा दीजिए, minus three square minus two equal to हो जाएंगे nine minus two equal to seven. तो देखिए दोस्तों आपके स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन। अब आप देखेंगे इससे आपने क्या करना है, क्यूब में जाना है। तो क्यूब के लिए हमने आपको ट्रिक बताया है a cube minus three into a. अब देखिए ये प्लस से आप प्लस की वैल्यू निकाल रहे हैं, इसलिए सेम साइन है, इसलिए यहाँ माइनस होगा और अपोजिट साइन रहने से यहाँ प्लस होता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ ए की वैल्यू हो गई सेवन। अब इस ए के जगह पे आपको पुट करना है सेवन। तो देखिए यहाँ हो गए seven cube minus three into seven. Seven का क्यूब कितना होता है दोस्तों, yes three four three minus seven three ज़ार ट्वेंटी वन। तो यहाँ आपकी वैल्यू आ जाएगी थ्री टू टू। तो देखिए दोस्तों यहाँ इस हिसाब से आपका आंसर होगा option number A three double two. तो देखा दोस्तों आपने कि इस वीडियो में हम लास्ट वाले वीडियो से कुछ और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया और काफ़ी आसानी से सॉल्व कर दिया। तो दोस्तों मेरा अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो कृपया आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों इसके बाद फिर से मैं पार्ट थ्री में कुछ और वीडियो लेकर के आने वाला हूँ। पार्ट थ्री में इससे और हाई लेवल के क्वेश्चंस होंगे जो आपको SSC, CGL, CHSL, MTS के एग्ज़ाम में भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएंगे। तो दोस्तों मेरा मकसद यही है कि मैं काफ़ी आसान तरीके से आप लोगों को ज़्यादा कठिन से कठिन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का आइडिया दूं, उसे बताऊं। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।